दोस्तों, ट्रैक्टर चालित सब्सिडी प्रारंभ हो चुकी है। 2023-24 का नोटिफिकेशन भी आपके पास आ चुका है और इसकी प्रोसेस किस प्रकार की रहेगी, यहाँ से आप आवेदन कर सकते हैं। आपको जो सब्सिडी वाला ऑप्शन रहेगा उसमें से आपको जो चॉइस करना है, कौन-कौन से इसमें शामिल होंगे, power tiller, power weeder, power sprayer, boom sprayer, seed drill, seed cum fertiliser और भी काफ़ी सारे ऑप्शन इसमें दिए गए हैं। सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप हम समझते हैं, लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप चैनल में नए मेहमान हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आने वाली नोटिफिकेशन से आप हमेशा अपडेट होते रहें। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों, क्या कुछ रहेगा। सबसे पहले हम देखते हैं, यहाँ पर आपके सामने देख रहे हैं महत्वपूर्ण जानकारी आपके सामने आ चुकी है दोस्तों। 14/7/2023 का नोटिफिकेशन आप सभी कृषक बंधुओं को सूचित किया जाता है कि जो कृषक पहले से ही पंजीकृत है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, जो कृषक पहले से ही पंजीकृत है पोर्टल पर, उन्हें सिर्फ ओटीपी के माध्यम से ही प्रस्तुत करना रहेगा आवेदन। और जो कृषक पहली बार आवेदन करने जा रहे हैं उन्हें पूर्व में बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन करना अनिवार्य रहेगा। विदाउट बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन आप पंजीकरण नहीं कर सकते। तो पहली बार जो आप आवेदन करने जा रहे हैं उन्हें बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन अनिवार्य रहेगा। 14/7/2023 का नोटिफिकेशन है। 17 जुलाई 2023 से दोपहर 12 बजे से आवेदन प्रारंभ हो जाएगा और 27 जुलाई 2023 तक आपका आवेदन चलेगा। ठीक है, इसमें पावर टीलर 8 एचपी से अधिक वाला जो ट्रैक्टर चलित है। इसके अलावा हम यहाँ पर देखते हैं power weeder, power sprayer, boom sprayer जो ट्रैक्टर चलित वाला है। इसके अलावा जो ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पर पावर क्लीनर हो गया, इसके बाद क्ली, क्लीनर कम वीडर, इसके बाद seed drill, seed cum fertiliser, zero drill, seed cum fertiliser और सीड कम फर्टिलाइज़र ड्रिल। इसके अलावा है ग्राउंडर प्लांटर, रेज बेड प्लांटर, इसके बाद रीच प्रो प्लांटर, इसके बाद मल्टीक्रॉप प्लांटर और जिलावार लक्ष्य जारी किए जा रहे हैं। आप सभी से निवेदन है कि आवेदन ज़रूर करें। प्राप्त आवेदन के लक्ष्यों के विरुद्ध 28 जुलाई 2023 को आपका लॉटरी संपादित किया जाएगा। समस्त चयनित कृषक बंधुओं को पोर्टल पर ही आपकी जो लिस्ट है दोपहर 3 बजे आपको प्रदर्शित की जाएगी। स्वयं के कृषक खाते में निम्नानुसार धरोहर की राशि के रूप में डीडी बनवाना अनिवार्य रहेगा। संबंधित जिला सहायक krishi yantra के नाम से आपको डीडी बनवाना है और ऑनलाइन आवेदन करना है। अब यहाँ पर देखेंगे टीलर के लिए, पावर टीलर के लिए पाँच हज़ार रुपये तक का आपको डीडी बनवाना रहेगा। इसके बाद दोस्तों क्लीन कम वेडर के लिए आपको पाँच हज़ार तक के आपको डीडी बनवाना रहेगा। अब इसके बाद में अगला रहेगा पावर वीडर के लिए दो हज़ार तक की आपको डीडी रहेगी। पावर स्पीयर के लिए आपको जो है दो हज़ार तक की रहेगी।
इसके बाद में आपका seed drill के लिए 2000 के लिए रहेगी, सीड कम फर्टिलाइज़र के लिए, और सभी जो आपके सामने जो प्रदर्शित की जा रही है सारी जानकारी इसके लिए, इन सभी के लिए आपको 2000 रुपये तक की डीडी बनवानी रहेगी। पंजीयन ऑन डिमांड ड्राफ्ट अगर किसी कारण से आपका जो है कम राशि में बनवाया तो आपको जो आवेदन है वो निरस्त कर दिया जाएगा और डिमांड ड्राफ्ट आवेदनकर्ता के नाम से तैयार बनवा कर प्रस्तुत करना अनिवार्य रहेगा, अन्यथा निरस्त करवा दिया जाएगा। अब हम समझ लेते हैं कि आवेदन की प्रक्रिया किस प्रकार से रहेगी। इस वाले ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करेंगे, जैसे आप क्लिक करते हैं आवेदन के यहाँ पर आप क्लिक करते हैं अप्लाई नाउ, ठीक है, ये वाले ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पर देखेंगे पहले से पंजीकृत है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, नवीनतम पंजीकरण है तो यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ठीक है, ये वाले दोनों ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। यहाँ पर आपको आधार कार्ड की पूरी प्रक्रिया देखनी है, यहाँ आधार नंबर डालना है, ये चेक वाले बॉक्स पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद में इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करके आगे बढ़ना है। अब देखेंगे दोस्तों यहाँ पर आपके जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट है उसी के ऊपर आपके सामने जो डिजिट भी दिख रहे हैं, यहाँ पर आपके सामने एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी डालने के बाद जैसे आप सत्यापित करते हैं आगे बढ़ जाएंगे। इसके बाद आपकी जो प्रोफाइल है वो आपको बनानी रहेगी। दोस्तों ये 2023-24 का नया पोर्टल है, इसको आपको समझना होगा। व्यक्तिगत जानकारी, भूमि की जानकारी, बैंक की जानकारी और किसान की संपूर्ण जानकारी, ये सब आपको फिल करना रहेगा। यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर आपको जिला सेलेक्ट करना है, यहाँ पर ब्लॉक सेलेक्ट करना है, यहाँ पर आपको जाति सेलेक्ट करना है, यहाँ पर आपका जो है आधार कार्ड रहेगा और ये आपका बीपीएल के लिए रहेगा। अगर आपके पास बीपीएल नंबर है तो यस करेंगे, अदरवाइज से नो करेंगे। समग्र आईडी डालने के बाद में यहाँ पर आपका जो है जाति डालना है और आगे बढ़ाना है। इसके बाद में दोस्तों कृषि विवरण में देखेंगे कुल भूमि, सिंचित भूमि, इसके बाद खसरा, यहाँ पर भूमि कोड में हल्का नंबर डालना है। इसके बाद जिला आपको सिलेक्ट करना रहेगा। जिला सिलेक्ट करने के बाद में देखेंगे ये वाले ऑप्शन में ड्रॉ करके आपको जो है जो लेना रहेगा वो करना है। इसके बाद में यहाँ पर सुरक्षित करेंगे। सुरक्षित करने के बाद देखेंगे दोस्तों ये सारी जानकारी आपके सामने आ चुकी है। ध्यान रखिएगा यहाँ कंफ्यूज होएंगे, सबसे ज़्यादा यहाँ पर आपको कन्फ्यूजन रहेगा कि आपको भूमि कोड में क्या डालना रहेगा। तो यहाँ पर आपको हल्का नंबर डालने के बाद में देखेंगे यहाँ पर आपको जिला सेलेक्ट करना है, ठीक है, जो भी आपका जिला रहेगा वो आपको सिलेक्ट करना रहेगा। अब इसके बाद में देखेंगे ये वाला ऑप्शन आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ पर आपका जो है ASHTA जो भी आपका कोऑर्डिनेटर जो, जो लगता है वो लेना है। इसके बाद आपको गांव सिलेक्ट करना है, जो भी आपका गांव रहेगा वो आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद में आपको सुरक्षित वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर पूछा जाएगा यस, जैसे ही आप यस के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने पूरी डिटेल आपकी जो है सेव हो चुकी है। अब देखेंगे दोस्तों जो हमने डिटेल दी है इसमें यहाँ पर आपको बैंक की डिटेल भी डालना रहेगा। यहाँ पर आपका खाता नंबर हो गया, यहाँ पर आपके ब्रांच का नाम हो गया, ठीक है, यहाँ पर आपकी पूरी डिटेल बैंक की डालने के बाद में इसे आगे बढ़ाएंगे। अब देखेंगे दोस्तों ये सारी जानकारी आपके सामने आ चुकी है। दोस्तों एक बात ध्यान रखना कि आपका जो ये फॉर्म है, फॉर्म भरने से पहले इस बार नया पोर्टल हुआ है तो नए पोर्टल में आपको जो है आपका प्रोफाइल कंप्लीट करना रहेगा और इसी प्रोफाइल से ही आपका जो है फॉर्म आगे सबमिट भी हो पाएगा। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपको पूरी कंप्लीट जानकारी लेना है, ठीक है। ये आपका जो है प्रोफाइल आपको पहले कंप्लीट करना रहेगा, इसी के बाद में आप फॉर्म को आगे बढ़ा पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाली।